हेलो फ्रेंड, आज हम POLARITY की बात करेंगे। POLARITY के टाइप्स के बारे में बात करेंगे। POLARITY क्या होती है? POLARITY जो हमारा सर्किट है उसके जो करंट है उसके प्रवाह को POLARITY कहते हैं। POLARITY का प्रयोग केवल डीसी वेल्डिंग सेट में किया जाता है। एसी वेल्डिंग सेट में POLARITY का प्रयोग नहीं किया जाता है, क्योंकि एसी वेल्डिंग में हमारे जो पोल हैं वो स्वतंत्रता पूर्वक चेंज होते रहते हैं। तो हम टाइप्स की बात करते हैं। POLARITY हमारी दो प्रकार की होती है, स्ट्रेट POLARITY और रिवर्स POLARITY। पहले बात करते हैं स्ट्रेट POLARITY की। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये हमारी स्ट्रेट POLARITY को शो कर रहा है। ये हमारा डीसी वेल्डिंग सेट है। इस और जो हमारी स्ट्रेट POLARITY होती है उसमें जो हमारी इलेक्ट्रोड है, जो हमारी इलेक्ट्रोड की ये केबल जा रही है, ये, ये निगेटिव से कनेक्ट होती है। ये हमारी निगेटिव से कनेक्ट होती है। और जो हमारा अर्थ क्लैंप है, ये हमारा अर्थ क्लैंप है, ये पॉजिटिव से कनेक्ट होता है। जो हमारा पॉजिटिव पोल है उस पर sixty six percent, sixty six percent heat उत्पन्न होती है और जो निगेटिव पोल है उस पर थर्टी फोर परसेंट हमारी हीट उत्पन्न होती है। तो स्ट्रेट POLARITY में हमारा जो पोल होगा इलेक्ट्रोड का वो निगेटिव होगा और जो अर्थ क्लैंप है, ग्राउंड केबल जिसे बोलते हैं, जो जॉब के साथ कनेक्ट होती है, वो हमारी पॉजिटिव पोल से कनेक्ट होगी। इसे शॉर्ट में हम बोलते हैं S P E N, S P E N. ये हमारी स्ट्रेट POLARITY इलेक्ट्रोड निगेटिव होगी। दूसरी बात हम करते हैं रिवर्स POLARITY की। जो रिवर्स POLARITY होती है हमारी, रिवर्स POLARITY हमारी, उसमें जो हमारा इलेक्ट्रोड है वो पॉजिटिव पोल से कनेक्ट होगा और जो हमारी ग्राउंड केबल है वो निगेटिव से कनेक्ट होगी। पॉजिटिव पोल पे जैसा कि हमने बताया, पॉजिटिव पोल पे हमारा सिक्सटी सिक्स परसेंट हीट उत्पन्न होगी और निगेटिव पर थर्टी फोर परसेंट हीट उत्पन्न होगी। जैसा कि आपको इसमें दिखाया गया, ये हमारी वेल्डिंग मशीन है, यहाँ से ये डीसी वेल्डिंग जनरेटर सेट है और इसके साथ जो हमारी ग्राउंड केबल है वो कनेक्ट हमने जॉब के साथ की हुई है। दूसरी ओर पॉजिटिव पोल के साथ हमने इलेक्ट्रोड होल्डर को कनेक्ट किया है।
जो पतली जॉब हमारी होगी वहाँ हम रिवर्स POLARITY का प्रयोग करेंगे, क्योंकि जो वहाँ हम इलेक्ट्रोड को ज़्यादा पिघलाएंगे। और जो हमारी रिवर्स POLARITY थी, जो हमारी रिवर्स POLARITY है उसमें हम पतले जॉब का प्रयोग करेंगे और जो स्ट्रेट POLARITY होगी वहाँ हम स्ट्रेट POLARITY, जैसे कि ये देख रहे हैं ये स्ट्रेट POLARITY है, स्ट्रेट POLARITY में हम मोटी जॉब पर वेल्डिंग करने के लिए प्रयोग करते हैं, क्योंकि हमें मोटी जॉब के लिए हीट ज़्यादा क्रिएट करनी पड़ती है। इसमें इलेक्ट्रोड कम पिघलती है स्ट्रेट POLARITY में, और जो हमारी रिवर्स POLARITY है इसमें हमारी जो इलेक्ट्रोड है वो अधिक पिघलती है, हीट ज़्यादा उत्पन्न होने के कारण। तो ये हमारा टॉपिक था POLARITY का, आपको समझ आया होगा। Thank you.